नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं सेकेंड October2024 के बारे में। 2 October2024 का ये दिन आप सभी के लिए क्या कुछ लेकर के आ रहा है। आज के दिन में आप सभी को कौन-कौन से उपाय करने हैं, कौन सा एंजल नंबर और अफर्मेशन आज आपके लिए खास रहेगा और किस तरह से आपको आज के इस दिन को अच्छा बनाना है, सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। बहुत बार जीवन में ऐसे मौके आते हैं कि हम हताश हो जाते हैं, हम निराश हो जाते हैं, हम परेशान हो जाते हैं। हमेशा हम अपनी किस्मत को दोष दे, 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 दोष देते हैं और किसी भी काम को करने से हिचकिचाना शुरू कर देते हैं। कॉन्फिडेंस लेवल हमारा जो है वो बिल्कुल डाउन हो जाता है। तब आते हैं ऐसे विशेष दिन जहां से हमें प्रेरणा मिलती है, जहां से हम प्रोत्साहित होते हैं और आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। सेकेंड October2024 आज एक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण दिन है। आज के दिन में सर्वपितृ Amavasya हम सभी मनाएंगे और सर्वपितृ Amavasya मनाने के साथ ही आप सभी के पास पूरा पूरा मौका है कि आप अपने पूर्वजों को श्रद्धांजलि दे सकें, पूर्वजों के लिए कुछ विशेष कर्म कर सकें, उन्हें शांति प्रदान कर सकें, उनकी आत्मा को शांति प्रदान कर सकें। साथ ही साथ अच्छे कर्मों को करके आज आप अपने पुण्यों की संख्या भी बढ़ा सकते हैं और अपने पापों की संख्या को भी कम कर सकते हैं। आपके पास बहुत ही ज़्यादा अच्छा मौका है और इसके साथ ही आप सभी को मिलेगी सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़, वो है मन की शांति, कि फाइनली आपने अपने पूर्वजों के लिए कुछ तो किया। अपने पूर्वजों की सेवा में आप उस समय शरीक नहीं हो पाए, पर अभी आप उनके लिए उनके नाम से कुछ करके आप डेफिनेटली उनकी आत्मा को शांति ज़रूर प्रदान करेंगे। सर्वपितृ Amavasya अपने आप में एक बहुत बड़ा दिन है। इसी वजह से आज के दिन में आज की एनर्जीज काफ़ी ज़्यादा अच्छी दिखाई देती हैं। आज ही के दिन सूर्य ग्रहण भी देखने को मिलेगा। भारत में हालांकि ना तो कोई सूतक काल है और ना ही कोई सूर्य ग्रहण है, ये एक अच्छा संकेत यहाँ पर जरूर दिखाई देता है। सर्वपितृ Amavasya पर आपको कौन से विशेष उपाय करने हैं, इसके लिए मैं आपको वीडियो ऑलरेडी दे चुका हूं, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर आपने उस वीडियो को जाकर के नहीं देखा है तो हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूं, प्लीज़ उस वीडियो को जाकर के देख लीजिए। उसमें सारे उपाय विधिवत तौर पे बताए गए हैं, उन्हें आप फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। इसके अलावा सूर्य ग्रहण पर भी मैं आपको वीडियो दे चुका हूं, उसे भी जाकर के ज़रूर देख लीजिएगा।
Amavasya के दिन आप सभी अपने पितरों के लिए कुछ करने की कोशिश तो ज़रूर करेंगे, अपने लिए भी कुछ अच्छा करने का प्रयास ज़रूर करिए। अपने लिए आपको क्या करना है, सिर्फ एक ही चीज़ आपको करनी है, आज के दिन में अपने आप को निराशा से पूरी तरह से दूर रखना है। किसी भी तरह की निराशा में अपने आप को मत रखिए, सारी चीज़ें ईश्वर पर छोड़ दीजिए। जो भी होगा अच्छा होगा, सही समय पर होगा और सबके लिए भले का होगा। बस ये बात सोच करके आप सभी अपने आप को निश्चिंत कर लीजिए, क्योंकि आज के दिन में आप सभी जितना रिलैक्स रहेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। अपने मन में आशा का एक बीज आज जरूर बो दीजिए, ये दिन आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन में गोल्डन विश टाइम, एक महत्वपूर्ण समय की अगर हम यहाँ पर बात करें तो सबसे ज़्यादा अच्छा जो समय रहेगा ये आपका रहेगा एक बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के दो बजकर पंद्रह मिनट का समय, दोपहर का समय रहेगा। इस समय में आप थोड़ा सा मौन धारण करके रखें। अपने पूर्वजों के लिए कुछ करना चाहते हैं, दान पुण्य इस समय में आप ज़रूर कर सकते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको नहीं आएगी। इसके अलावा आप सभी जो भी इस समय के दौरान में अच्छा कार्य करना चाहें ज़रूर कर सकते हैं, कोई भी परेशानी नहीं होगी। आज कलर कॉम्बिनेशंस की यहाँ पर बात करें तो सबसे महत्वपूर्ण कलर जो रहेगा आज आपका, ये आपका व्हाइट कलर रहेगा। व्हाइट कलर के साथ ही आज आपका ग्रे कलर और लाइट ग्रीन कलर भी आपको फायदा देता हुआ नजर आएगा। तो इस समय में आप इन कलर्स को इस्तेमाल करके अपने कार्यों पर आगे बढ़ सकते हैं, आपको अच्छे परिणाम जरूर देखने को मिलेंगे। आज के दिन में एंजल नंबर की यहाँ पर बात करें, कौन सा नंबर आज विशेष तौर पर आपको फायदा देता हुआ नजर आएगा, ये आप नोट कर लीजिएगा प्लीज। आज एंजल नंबर में जो नंबर विशेष रहेगा आपका one two seven six one, one two seven six one, ये बहुत बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नंबर है। और आज के दिन में जब भी आप इस नंबर को रिकॉल करेंगे, आप सभी को अपनी सोल पावर को इस्तेमाल करना है, अपनी इनर पावर को इस्तेमाल करना है। अपनी आंखें बंद करके गहरी सांस लेकर के इस नंबर को रिकॉल करिएगा और फिर इसकी ऊर्जा, इसकी एनर्जी को महसूस करिएगा। आपको कितना ज़्यादा पॉजिटिव फील होता है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा। इस एंजल नंबर को यूज़ करने के बाद जो भी एक्सपीरियंस आपके साथ होता है, आपसे रिक्वेस्ट है कमेंट बॉक्स में अपने एक्सपीरियंसेस ज़रूर लिखिए ताकि दूसरे व्यूअर्स भी उसको पढ़ पाएँ और उन्हें भी पता चले कि कितना पावरफुल नंबर आपको मिल रहा है। अब बात करते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन सा अफर्मेशन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास रहेगा। नोट कर लीजिएगा प्लीज आज का affirmation, I am awakening to the truth of my divine essence. I am awakening to the truth of my divine essence, ये आपको बोलना है। एंड उम्मीद करता हूं कि आज, क्योंकि देखिए आज हम ईश्वर को याद कर रहे हैं, आज हम अपने पूर्वजों को याद कर रहे हैं, आज हम नकारात्मकता से सकारात्मकता की तरफ बढ़ रहे हैं, आज हम डेफिनेटली अपने आप को पॉजिटिव बना रहे हैं और आज ये अफर्मेशन भी आपको इसी तरह से पॉजिटिविटी देता हुआ नजर आएगा। उम्मीद करता हूं कि इस अफर्मेशन के इस्तेमाल के बाद आप बिल्कुल भी नेगेटिव नहीं होंगे।
अब बात करते हैं आज के दिन में कौन सी राशि, नंबर और अल्फ़ाबेट के लिए आज का दिन बहुत ही ज़्यादा शानदार है। राशियों में यहाँ पर बात करें तो आज के दिन में वृषभ राशि, सिंह राशि, कन्या राशि और कुंभ राशि के लिए समय बहुत ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। नंबर्स में बात करें नंबर तीन, नंबर पाँच और नंबर सात के लिए आज का समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। आज के दिन में अल्फ़ाबेट्स में यहाँ पर देखा जाए तो अल्फ़ाबेट्स में A, C, D, J, K, N, Q, T और वी आप सभी को आज के दिन में अच्छे रिजल्ट यहाँ पर ज़रूर ज़रूर देखने को मिल जाएंगे। अब बात करते हैं आज के दिन में आप सभी को वैदिक उपाय में कौन सी बेसिक चीज़ें आज के दिन में करनी है। वैसे तो मैंने मेन उपाय जो है वो आप सभी को ऑलरेडी Amavasya के वीडियो में दे दिए हैं, बट फिर भी कुछ बेसिक उपाय मैं आपको बता देता हूं, ये आप नोट कर लीजिएगा प्लीज़। आज जैसे सुबह उठते ही सबसे पहले तो अपने ईश्वर को नमन करें और अपने नहाने के पानी में गंगा जल मिला करके नहाइएगा एंड इसके अलावा पूरे घर में आज गंगा जल का छिड़काव ज़रूर करिएगा। आज अपने घर की चौखट बिल्कुल भी गंदी ना रखें, घर के मुख्य द्वार के बाहर बिल्कुल भी आज कचरा इकट्ठा ना रखें और साथ ही साथ अपने घर के मुख्य द्वार के आसपास किसी तरह की कोई गंदगी फैला के ना रखें, इस बात का ध्यान रखिएगा। खासकर जूते चप्पल भी बिखरे हुए ना हो, इस बात का आपको ध्यान रखना है। आज के दिन में इसके अलावा अपने पूर्वजों को याद करते हुए अपने दिन की शुरुआत करिएगा और उनके भोग के लिए जो भी चीज़ आप बनाएं वो शुद्ध मन के साथ बनाइएगा और घर में किसी तरह का लड़ाई झगड़ा ना करें। आज के दिन में अल्कोहल, नॉनवेज इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल ना करें, इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। उम्मीद करता हूं कि छोटे-छोटे उपाय जो हैं ये आपकी मदद करेंगे और आपके दिन को और ज़्यादा अच्छा बनाने का प्रयास ज़रूर करेंगे। आज के दिन में अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट साल रहेगा। थोड़ी सी मेहनत तो ज़रूर आपको करनी पड़ेगी, परंतु मेहनत के बाद आने वाले साल में डेफिनेटली आपको अच्छे परिणाम ज़रूर ज़रूर देखने को मिल जाएंगे। आप सभी को आने वाले साल में दो चीज़ों पर पूरी तरह से महत्वपूर्ण ध्यान रखना है। पहली चीज़, अपनी मदर की सेहत का थोड़ा सा ध्यान रखें ताकि आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी ना हो। दूसरी चीज़, किसी भी तरह के लीगल मैटर्स में अगर आप उलझे हुए हैं तो थोड़ी सी सावधानी ज़रूर रखिएगा, नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है। इस तरह के योग बनते हैं। ईश्वर से प्रार्थना करता हूं आप सभी का साल अच्छा जाए।